हलो फ्रेंट्स, वेलकम टू माई टेकर स्टार यूटूब चैनल फ्रेंट्स इस वीडियो में हम माईक्रोसॉफ वर्ड में टेस्ट को डिलेट करने के अलग-अलग अप्सें के बारे में जानेंगे तो चलिए सुरू करते हैं आज का टॉपिक सबोस्थ मुझे इस वर्ड के लेट स्ट में डिलेट करना है तो मैं माउस से यहां पर अपना कर्स लेकर जाओंगा और लेट क्लिक करूँगा उसके बाद कीबोर्ड पर बैक स्पेस की प्रेस करूँगा अब देखो एक बार की प्रेस करने से एक ही लेटर डिलेट होगा अगर मुझे एक बार है पूरा वर्ड डिलेट करना है तो उसके लिए में क्या करूँगा कंट्रॉल की प्रेस करके उसको होल्ड रखूँगा उसके बार बैक स्केस की प्रेस करूँगा अब देखो एक बार हैं पुरा word क्या होगा इसी तरह अगर मुझे किसी word के right side में delete करना है तो right side में delete करने के लिए मैं keyboard पर delete की press करूँगा तो ये letter by letter क्या करेगा उस word को delete करेगा लेकिन अगर मुझे पूरा word एक बार में delete करना है right side में तो मैं क्या करूँगा, control की press करूँगा, उसको hold रखूँगा, और delete की press कर दूँगा keyword पर, अब यह देखो, इस तरह से पूरा एक बार में word delete हो गया, ठीक है, test को delete, test selection करके भी किया जा सकता है, इसके लिए मालो मुझे यहां से लेके, यहां तक यह test delete करना है, तो इसके keyboard में shift key को press करके hold रखूँगा, और मालो मुझे यहां तक इसको delete करना है, तो keyboard में shift key को press करके hold रखूँगा, और यहां पर मैं left click कर दूँगा, अब यहां पर मैं left click कर दूँगा, अब देखो, यहां से लेके पूरा यहां तक क्या हो गया, select हो गया, अब मैं अपने keyboard पर, चाहें backspace या फिर delete की कोई भी press कर दूँगा और वो delete हो जाएगा इसी तरह से मालो कोई पूरा एक word delete करना है selection के दोबारा ठीक है मालो मुझे यह word delete करना है select करके एक बार में mouse से तो मैं इस word में क्या करूँ मैं double click करूँगा तो double click अगर हम किसी भी word पर करते है word में तो वो पूरा का पूरा word select हो जाता है उसके बाद keywords हम backspace यह फिर delete की press करके उसको delete कर सकते हैं मालो अगर एक पूरी line delete करनी है तो line delete करने के लिए क्या करेंगे यह जो active area है ना यह जो intent है इसके इस पर तो active area है और यह जो खाली area इसको margin होते हैं तो अपने cursor को इदर लेके आना है और जिस line को delete करना है उस line के आँगे अपनी cursor को लाना है और left click करना है अब देखो यह प बार में एक पूरा sentence lead करना है तो sentence क्या होता है जिसके end पर fully stop आ जाए जाए कुछ समार्क आ जाए ना कोई पूरा full sentence होना चाहिए जैसे यहां से start होके sentence यहां पर खतम हो रहा है fully stop है ठीक है तो हम क्या करेंगे तो अगर इस sentence को हमको delete करना है तो हम keyword पे control key को press करके hold और mouse से इस sentence के ऊपर कहीं भी left click करेंगे अब देखो यह क्या हो गया पूरा का पूरा sentence select हो गया तो अब हम क्या कर सकते है रहके space की या फिर delete की का यूज़ करके इसको delete कर सकते है इसी तरह से अगर हमको पूरा का पूरा paragraph डिलिट करना है तो किसी पारगराप हम क्या करेंग और वो पूरा paragraph select हो जाएगा उसके बार keyboard पर backspace या फिर delete की प्रेस करके उसको delete कर सकते है अब अगर पूरे के पूरे document प्रेस करना हो तो counter plus a और यह पूरा document select हो गया और backspace या फिर delete की प्रेस कर देंगे और यह पूरा delete हो जाएगा तो friends इस वीडियो में इतना है अगली वीडियो फिर मिलेंगे एक नए topic के साथ तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगाओ तो आप इस वीडियो को like करें साथ ही अगर आप हमसे लगाता जूड़े रहना चाहते हैं तो इस channel को subscribe करना ना भूलें धन्यवाद हुआ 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 हाँ